हेलो एंड नमस्ते दोस्तों, मैं हूं अनीता। स्वागत है आपका मेरे न्यू वीडियो में। आई होप मेरे सभी फ्रेंड्स बहुत अच्छे होंगे। आज मैं इस वीडियो में मेरे दीदी का मंदिर घर दिखाने वाली हूँ। लास्ट वीडियो में मैंने दीदी के ही घर में कुछ वीडियो शूट किया था जो आप लोगों को बहुत पसंद आया। तो यहाँ पे मैं उनके मंदिर को भी दिखाने वाली हूँ, साथ ही उनके मंदिर को थोड़ा सा ऑर्गेनाइज भी करूँगी, क्योंकि हमारी आदत जो होती है कि कहीं भी रहे हम चीज़ों को अच्छे से रखना हमें पसंद होता है। तो वही मैंने सोचा, यहाँ पे मैं फ्री बैठी थी तो मैंने सोचा कि उनके मंदिर को थोड़ा सा ऑर्गेनाइज़ कर दूँ, तो वही मैं आज यहाँ करूँगी और आप लोगों के साथ भी शेयर कर दूँगी कि शायद आपको भी उसमें से कुछ आइडिया पसंद आए, आप भी उसे अप्लाई करके आपके मंदिर घर को भी अच्छे से ऑर्गेनाइज़ कर ले। तो देखिए ये इनका मंदिर है, बहुत ही सुंदर सा इन्होंने मंदिर बनाया है। इस तरह से माता रानी सभी भगवान को उन्होंने यहाँ पे स्थापित किया है। बहुत ही अच्छा सा सुंदर सा मंदिर है, देख के एकदम दिल खुश हो जाता है। और यहाँ पे देखिए मेरी दीदी को माता रानी से बहुत ज़्यादा ही प्यार है। इस तरह से माता रानी को उन्होंने सजा रखा है, उनका श्रृंगार कर रखा है। और यहाँ पे उनके मंदिर में देखिए इस तरह से सेक्शन है, दो ड्रॉवर है, ऊपर इस तरह से ट्रे है जिसमें मतलब आप कभी अगर कोई बड़ी पूजा होती है जिसमें भगवान को पूरे भोजन का भोग लगाना होता है, कोई चीज़ चढ़ाना होता है, तो इस ट्रे पे रख सकते हैं। साथ ही नीचे की तरफ इस तरह से दो ड्रॉवर है जिसमें जो भी ज़रूरत की चीज़ें रखनी हो वो रख सकते हैं। और उसके नीचे इस तरह से सेक्शन है जिसमें देखिए दीदी ने इस तरह से चीज़ें रखी हैं। अभी इस घर में, नए वाले घर में वो अभी ही रिसेंटली शिफ्ट हुई हैं, तो सभी चीज़ों को अच्छे से उन्होंने ऑर्गेनाइज़ नहीं कर पाया है। मेरी दीदी भी घर को बहुत अच्छे से साफ़ सुथरा और ऑर्गेनाइज़ करके रखती है। चीज़ों को साफ़ सुथरा और ऑर्गेनाइज़ करना उन्हें भी बहुत पसंद है, लेकिन इस घर में आके उन्हें अभी ही थोड़े ही दिन हुए हैं तो सभी सेक्शन को बहुत अच्छे से सेट नहीं कर पाई हैं। तो मैं आई हुई थी तो मैंने सोचा ये सेक्शन मैं अच्छे से सेट कर दूँ। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से जो नीचे का सेक्शन है उन्होंने ये सब चीज़ें यहाँ रख रखी है। यहाँ पे देखिए ये बहुत ही अच्छा सा इनका धूपदानी है, कितना सुंदर सा पीतल का है। उन्हें इस तरह की चीज़ें, एंटिक चीज़ें लेना बहुत पसंद है और कोई भी चीज़ें वो लेती हैं तो छोटी मोटी नहीं लेती हैं, उन्हें बड़े साइज़ में ही लेना पसंद है, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे जो भी चीज़ें रखी हुई हैं सबसे पहले सभी चीज़ों को हटा लेंगे। जैसे कि मैं हमेशा ही ऑर्गेनाइजेशन वीडियो में बताती हूँ कि कोई भी सेक्शन जब हमें क्लीन करना हो तो पहला उसका जो स्टेप होता है यही होता है कि सभी चीज़ों को हमें सबसे पहले खाली कर लेना चाहिए और खाली करके पहले उस सेक्शन को अच्छे से डीप क्लीन कर लेना चाहिए, क्योंकि रोज़ रोज़ तो ये चीज़ें हम करते नहीं हैं। तो जिस दिन इस इस तरह से सभी चीज़ों को हटाते हैं तो उसे पहले अच्छे तरह से उस सेक्शन को साफ़ सुथरा कर लें। तो यहाँ पे देखिए सभी चीज़ों को मैंने यहाँ से निकाल लिया है और इसे अच्छे से मैं क्लीन कर ले रही हूँ, कॉलिन से क्लीन कर रही हूँ, क्योंकि ये वाइट पूरा सलमाइका है, इसका माइका है और यहाँ पे डाक डब्बे भी लग जाते हैं, ऑयल, तेल, घी, ये सब चीज़ें लगती रहती हैं। तो यहाँ पे इसे अच्छे से पहले सभी सेक्शन को अच्छे से क्लीन कर लूँगी और उसके बाद सभी चीज़ों को अच्छे से वन बाय वन हम ऑर्गेनाइज़ करेंगे। अब यहाँ पे मैंने ये एक बड़ा सा ये डब्बा ले लिया है, ट्रांसपेरेंट सा ही डब्बा है। जब भी कोई भी चीज़ आप ऑर्गेनाइज़ करें, किसी भी चीज़ सेक्शन को ऑर्गेनाइज़ करें, तो कोशिश करें कि इस तरह से ट्रांसपेरेंट ही डब्बा लें। इस तरह से ट्रांसपेरेंट जब हम कंटेनर या डब्बा लेते हैं, बॉक्स लेते हैं, तो हमें ईजी हो जाता है चीज़ों को देखने के लिए, क्योंकि हमें बार बार फिर डब्बे को खोल के नहीं देखना पड़ता है, क्योंकि इतना भी हमें याद भी नहीं रहता है कि किस चीज़ में, किस डब्बे में क्या चीज़ है। तो इसलिए इस तरह से जब ट्रांसपेरेंट सा डब्बा होता है तो हमारा काम इजी हो जाता है, फटाफट हमें दूर से ही मतलब बाहर से ही दिख जाता है। तो इस डब्बे में मैं वो सब चीज़ें रख रही हूँ जो कभी-कभार पूजे पाठ में लगती हैं और जो चीज़ हमारे पास थोड़ी बहुत बच जाती है, जैसे कि सत्यनारायण का पूजा हुआ या माता रानी की नवरात्रि हुई, गणपति हुआ, जो भी चीज़ें हम लाते हैं, गंगा जल, गुलाब जल या गौमूत्र और जो इस तरह से हल्दी, कुमकुम, शहद, ये सब चीज़ें होती हैं, जनेऊ, बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं, पूजा सामग्री जो बहुत सारी चीज़ें बच जाती हैं और डेली में ये सब चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ती है, हमें कभी-कभार बड़े पूजा में ही ज़रूरत पड़ती है। तो वो सब चीज़ें जो बच जाती हैं तो यहाँ वहाँ थोड़े छोटे-छोटे पॉलीथीन में रखने से अच्छा एक जगह रखेंगे तो जब भी कभी हमारे घर में कोई बड़ी पूजा है तो इस सेक्शन को खोल के उसमें से हम ज़रूरत की चीज़ों को ले सकते हैं। तो देखिए ये सब चीज़ों को मैंने इस डब्बे में इस सेट कर दिया है अच्छी तरह से। हमारे घर में बहुत सारे मंदिर में बहुत सारे बुक्स होते हैं, भगवान के आरती के या हनुमान चालीसा हुआ, आ, आ, क्या बोलते हैं, दुर्गा चालीसा हुआ, इस तरह से बहुत सारे बुक्स होते हैं भगवान के। तो वो सब सारी चीज़ें मैं यहाँ पे इस तरह के एक बास्केट में सेट कर रही हूँ, एक जगह पे एक साथ रहेंगे तो जब भी हमें ज़रूरत होगी तो इसमें से हम ले सकते हैं। अब डेली की पूजा में लगने वाली जो भी धूप होते हैं, वेराइटी ऑफ धूप होते हैं जो हम अलग-अलग धूप अलग दिन लगाते हैं। फिर यहाँ पे जो कपूर होता है, कपूर हुआ, चंदन टीका हुआ, ये सब चीज़ों को यहाँ मैं एक इस तरह के बास्केट में रख दे रही हूँ और साथ ही यहाँ पे मैच बॉक्स रख दे रही हूँ कि सभी चीज़ें एक साथ रहेंगी। गंगा जल के बॉटल हुए, ये सब चीज़ें एक साथ रहेंगी जो कि हमें डेली में लगते हैं, तो एक साथ रहेगा एक जगह पे तो फटाफट हम लेके पूजा कर सकते हैं। तो इसे मैंने इस ट्रे में इसे सेट कर दिया है। फिर यहाँ पे एक ट्रांसपेरेंट सा इस तरह का बॉक्स ले लिया है। लिड वाले ही बॉक्स लें कि हम एक के ऊपर एक करके एक दूसरे के ऊपर स्टैक करके दोनों सभी बॉक्स को रख सके। तो यहाँ पे इस बॉक्स में फिर मैं यहाँ पे जो भी हमारी बाती होती है, गोल वाली, लंबी वाली या कॉटन होते हैं बाती बनाने वाले, वो सब चीज़ों को एक जगह इस तरह से रख रही हूँ। अगर हम सभी चीज़ों को इस तरह से सेग्रीगेट करके रखते हैं तो काफ़ी आसानी होती है चीज़ों को लेने में, नहीं तो एक साथ एक ही जगह पर जब रख देते हैं तो बहुत सारा एकदम से पसारा और अजीब सा लगता है। तो इस तरह से अलग अलग सेक्शन में रखना अच्छा लगता है। और उसके बाद एक ये बास्केट ले लिया है जिसमें इस तरह से जो कप धूप होते हैं या इस तरह से छोटी वाली मिट्टी के दिए लगते हैं हमें कभी कभार पूजा के लिए, वो अगरबत्ती, ये सब चीज़ों को यहाँ एक साथ इस इस सेक्शन में रख दे रही हूँ। इस दो बास्केट में ऑलरेडी दीदी ने जो भी पूजा पाठ में आसन लगते हैं, इस तरह से पीले वाले, लाल वाले या भगवान को बिछाने वाले आसन होते हैं, चुनरी होती है या माला जो होता है एक्स्ट्रा हम रखते हैं, वो सब चीज़ों को उन्होंने यहाँ ये दो सेक्शन में पहले से ही अच्छे से एडजस्ट कर दिया है। तो ये दो सेक्शन इस तरह से सेट हो गए हैं। तो कभी भी हमें जब इस तरह से चुनरी हुई या कुछ भी भगवान को बिछाने वाले आसन की ज़रूरत पड़ती है तो एक ही जगह पे रहता है तो आराम से हमें मिल जाता है। अब सभी चीज़ें सेट हो गई हैं, बस रह गए हैं जो डेली में लगने वाले छोटे मोटे बर्तन होते हैं, दिए होते हैं या भोग की थाली होती है, ये सबको मैं इस छोटे से बास्केट में रख दे रही हूँ इस तरह से। अब सभी चीज़ों को अच्छे से हम अंदर जो हमारा मंदिर है उसमें अच्छे से सेट कर देंगे। जैसा कि मैंने पहले ही दिखाया कि मंदिर में ऊपर की तरफ इस तरह से दो ड्रॉवर है, तो एक ड्रॉवर में सेट कर रही हूँ मैं ये वाला बास्केट जिसमें सब धूप हुआ, गंगा जल हुए, मैच बॉक्स हुआ, ये है जो हमें डेली में लगता है। साथ ही उसके बाजू में इस तरह से ये जो बॉक्स में हमने सब बाती रखी थी, गोल वाली, लंबी वाली, वो भी डेली में हमें दिया जलाने के टाइम लगता है, उसे रख दिया है। साथ ही यहाँ पे अगरबत्ती का जो बॉक्स होता है उसे रख दिया है। और दूसरे वाले ड्रॉवर में इस तरह से जो हमने सभी बुक्स जो भगवान के होते हैं उसे सेट किया था, उसे इस ड्रॉवर में सेट कर दे रही हूँ। साथ ही उसके बाजू में इस तरह से जो जगह बचा है उसमें जो डेली के हमें भगवान के लिए बर्तन लगते हैं, दिया लगता है, उसे सेट कर दे रही हूँ। तो ऊपर के ये दोनों ड्रॉवर में उस तरह से चीज़ें रखी हैं जो हमें डेली में लगते हैं, सिर्फ ये दो ड्रॉवर खोल के ही वो सब चीज़ें मिल जाएंगी जो हमें रोज़ की पूजा में लगती है। अब उसके नीचे का जो सेक्शन है तो यहाँ पे मैं इस तरह से ये, ये पतले वाले जो शीट आते हैं, मैट आते हैं, उसे मैं यहाँ पे प्लेस कर रही हूँ। इस तरह से ये बिछा देने पे जो भी घी या तेल वाले आइटम रखेंगे तो वो नीचे मतलब जो हमारा सेक्शन है, कबाड़ है, वो चिकना नहीं होगा, गिरेगा भी तो इस पे गिरेगा और इसे हम हटा के फिर इसे क्लीन कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये ना हो आपके पास तो आप यहाँ पे न्यूज़पेपर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो उसे बिछा के भी इस तरह से जब चीज़ों को रख देंगे तो वहाँ पे वो सेक्शन चिकना नहीं होगा और तेल घी की जो एक मतलब गंदगी होती है वो नहीं होगी। तो यहाँ पे देखिए मैंने इस तरह से घी और तेल की बा घी की बाती का एक बॉक्स है स्टील का और एक घी है उसे रख दिया है। और नीचे की तरफ इस तरह से जो हमने बॉक्स रेडी किए थे भगवान के वस्त्र का और आसन का, उसे मैं यहाँ पे सेट कर दे रही हूँ।
और जो बाकी भी हमने बॉक्स रेडी किए थे, जो एक्स्ट्रा हमारे पूजा सामग्री की चीज़ें होती हैं, वो बॉक्स को यहाँ सेट कर दे रही हूँ। साथ ही जो ये कपू, कप धूप और उसके बास्केट को रेडी किया था, उसे यहाँ पे रख दे रही हूँ। साथ में इस तरह से ये स्टैंड है दीदी के पास, उसे यहाँ पे सेट कर दे रही हूँ। ऊपर के तरफ देखिए पूरा सेक्शन खाली पड़ा है, तो यहाँ पे जो इनकी धूपदानी है इसे यहाँ सेट कर दे रही हूँ, काफ़ी, क्योंकि ये काफ़ी बड़ा सा है तो ये इस तरह से साइड में रख दे रही हूँ। साथ ही यहाँ पे जो आसन बिछा के हम पूजा करते हैं उसे यहाँ पे रख दे रही हूँ। तो इस तरह से देखिए सभी चीज़ों को अच्छे से ऑर्गेनाइज कर देने के बाद काफ़ी सारा जगह अभी भी बचा हुआ है। दीदी को अगर कोई चीज़ और रखनी होगी तो आराम से वो यहाँ पे रख सकती हैं। और साथ ही इस तरह से अच्छे से ऑर्गेनाइज करने की वजह से जब भी जो भी चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी हमें ढूंढना नहीं पड़ेगा, आराम से वो चीज़ वो आराम से वहाँ से ले सकती हैं, क्योंकि सभी चीज़ों का एक अलग-अलग सेक्शन बन गया है। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मैं अपने दीदी के मंदिर का एक आपको एक और मतलब अच्छी चीज़ दिखाने वाली हूँ कि यहाँ पे उन्होंने इस तरह से डोर लगवाया है और डोर भी ऐसा है कि वो अंदर की तरफ इस तरह से प्रेस करके चला जाता है। इस तरह से उसे खींच के हम आराम से उसे रात को बंद कर सकते हैं पूजा पाठ हो जाने के बाद। और जब सुबह दिन में हमें उसे खोलना हो तो आराम से इस तरह से खोल के और उसे अंदर की तरफ से इस तरह से प्रेस करें तो वो अंदर की तरफ चला जाता है। बिल्कुल पता ही नहीं चलता है कि इसमें डोर है कि नहीं है। तो मुझे ये वाला मतलब जो फंक्शन है बहुत अच्छा लगा, तो वही मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर करूं। सो फ्रेंड, ये था मेरा आज का वीडियो। आई होप आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी, आप लोगों को पसंद आई होगी और आप लोगों के लिए कुछ इसमें से आइडिया आप लोगों के लिए यूज़फुल होगा। आपको मेरी कौन सी आइडिया अच्छी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक शेयर करना। और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं, मुझे पहली बार देख रहे हैं, तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल का भी बटन ज़रूर प्रेस कर देना कि मेरी आने वाली न्यू वीडियो के अपडेट्स आप तक मिलते रहें। तो मिलते हैं फिर नए वीडियो में। Bye bye.